फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल में। उम्मीद आप लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। बड़ू के चरण इस पर छोटू को ढेर सारा प्यार। आज मैं आपके साथ लेके आई हूँ ऐसे टिप्स जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखना। टिप्स नंबर एक, हर किसी को आजकल किसी ना किसी चीज़ से एलर्जी है। कुछ लेडीजों को तो बिंदी से, मांग से भी एलर्जी होने लग जाती है, तो वो अक्सर जब भी टिक्की नहीं लगाती है उसकी जगह ये सिंदूर लगाती है तो वो चारों तरफ फैल जाता है। क्योंकि हम हमेशा टिक्की भी लगाते हैं तो हाथ से ही लगाते हैं, चाहे वो सिंदूर से ही लगाएं, तो उससे अच्छा है ना हम इसे कान साफ करने वाली से लगाएं तो आप कि आपकी बिंदी दिखने में भी अच्छी लगे और उसका सेफ भी अच्छा है। बिल्कुल गोल बनेगी आपकी टिक्की और बहुत ही खूबसूरत लगेगी। ऐसा लगेगा ही नहीं कि आपने सिंदूर से लगाया है या फिर टिक्की है। तो एक बार आप इसे यूज ज़रूर कर लेना। अगर आपको सच्ची में कोई टिप पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाना। टिप्स नंबर दो, हमारे घर में झाड़ू तो बहुत ज़्यादा खरीदी जाती है। हमारी झाड़ू कम से कम भी एक या दो महीने से ज़्यादा नहीं चलती है और वो ख़राब हो जाती है, क्योंकि हमें उसे अच्छे से यूज नहीं करना आता है और हमारे पैसे भी वेस्ट होने लग जाते हैं। तो आप एक बार अपनी पुरानी झाड़ू को पानी में डालकर अच्छे से साफ़ कर लीजिए। देखिए, मेरी बाल्टी में पानी थोड़ा कम था तो मैं इसे हाथ से डाल रही हूँ। इस तरह से आपको भी अपनी झाड़ू को साफ़ कर लेना है। आप खुद देखेंगे कि आपकी झाड़ू में कितना फ़र्क नज़र आ रहा है। फिर इस तरह से पानी को सारे को नीचे निकाल देना है और इसे थोड़ा सा छिड़क लेना है। इस तरह से छिड़क लेना है। उसके बाद में आप इसे धूप में सूखने के लिए रख देना। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि पानी में भिगोने से झाड़ू ख़राब हो जाएगी। हाँ, हो सकती है, अगर आप उसे धूप में नहीं सुखाओगे तो हो सकती है, लेकिन इसे थोड़ी देर धूप में सुखा दीजिए। देखिए, आप खुद देखिए पहले वाली झाड़ू में और अब वाली झाड़ू में कितना डिफरेंट है।
इस स्क्रीन पर देखकर आप देख सकते हो कि कितना डिफरेंट नज़र आ रहा है। अब आपकी झाड़ू बिल्कुल खिल गई है। देखिए, एकदम खुली खुली झाड़ू हो गई है। तीसरा टिप्स, डायपर। डायपर अक्सर हम बच्चों को पहनाने के लिए यूज करते हैं, पर इसका यूज और भी किसी चीज़ों में किया जा सकता है। तो अब आप सोच रहे हो कि, कि वो किसके लिए किया जा सकता है, तो देखिए, पहले आप डायपर को एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। और जब भी आपके बच्चे छोटे हों, उनके इंजेक्शन लगते हो, जैसे टीके वगैरह लगते हैं ना, तो वो लगे ना, तो उसके लिए आप इसका सिकताव कीजिए। आपके बच्चे को दर्द बिल्कुल भी नहीं होगा, बहुत कम होगा। मतलब क्योंकि आपने देखा होगा कि जब भी हम बर्फ़ के पानी से या ठंडे पानी से उनको सिकताव करते हैं तो वो ज़्यादा रोते हैं और ना करने देते हैं हमें सिकताव। तो आप एक बार इसे डायपर से करके देखिए, आपके बच्चे आराम से करवा भी लेंगे और आपके बच्चों को दर्द भी नहीं होगा। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। चौथी टिप्स, ये टिप्स एक के लिए नहीं है, आप सभी के लिए यूजफुल होगी। ये सबके साथ होता है, एक के साथ बिल्कुल भी नहीं होता है। हमारे बच्चे तो ज़्यादा करते हैं ऐसी बदमाशियाँ, बिस्कुट खाते नहीं है लेकिन उनको पूरा खोल के देना पड़ता है। फिर बच्चे पूरे बिस्किट खा भी नहीं पाते, लेकिन उनको पूरा पैकेट चाहिए, वो भी खुला हुआ। फिर हम इसे रख देते हैं और ये सीम की वजह से ख़राब हो जाते हैं, खाने लायक नहीं होते हैं, इनका टेस्ट भी बहुत ख़राब हो जाता है और उनको खाना कोई भी पसंद नहीं करता है। तो हमारे घर में डब्बे ना हो, लेकिन साबुन के डब्बे तो हर किसी के पास मिल जाते हैं, तो आप इन्हें इसमें स्टोर कर सकते हो। जितने दिन तक आप स्टोर करना चाहते हो कर सकते हो।
आपके बिस्किट आप देखेंगे कि बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, जैसे आपने पैकेट में से निकाले थे ना वैसे के वैसे कुरकुरे रहेंगे। तो आप इस टिप्स को ज़रूर आजमाएं। अगर कोई भी टिप पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके जाना। अब आपसे विदा लेने का टाइम आ गया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।